अस्वाम नेकुम पहरे दोस्तों कैसे आप लोग उमीद करता हूं तो दोस्तों आडर पैक कर रहे हैं हम रशीद ब्रादर्स का ठीक है उनका आडर था कि उन्हें 50 पैकट चेहीं था कि जिए खाग किली का यानि के मेल पेसर इसे प्रियाबी में हम किली भी करते हैं ठीक है त तो दोस्तों रशीद ब्रादर्स का आडर पैक करने के बाद अभी मैं आपको स्पेसर्स का रिव्यू देता हूँ क्रास स्पेसर्स आपसे पहला दिखा देता हूँ ये पियोर के अंदर पड़े हुआ है ये थोड़ी सी हलकी कॉलिटी के अंदर पड़े हुआ है मतलब उस से एट लीस्ट हलकी है लेकिन ये नहीं कहा सकते के बहुत हलकी quality है ये भी जो है वो मौत दिल quality है अच्छा इसके बाद आजाते हैं हम अपने किली, क्लम्प और चुड़ी वाले spacer के उपर ठीक है आपको जो है वो नस्दीक से मैं जो है वो मुकमल review दे देता हूँ गोर से आप देख लें इसके अंदर कौन-कौन सी जो है हमारे पास क्लम्प की वराइटी है कौन-कौन सी किली की वराइटी है ठीक है जी क्योंगे नार्मल जमान में या पकिस्तान में से किली क्लम्प ही का जाता है male female से अक्सर लोगों को फर्रक होता है एक बात याद रखिएगा भाई अतरास करते हैं कि यहर पिछली बार आप हमें दे रहे थे किसी और प्राइस में इस बार पांच रुपए आपने महंगा क्यों किया तो सर फर्रक होता है कोई भी कलम पैना इसका वजन और है जब आप इमान दारी से होल सेल पे काम कर रहे होते हैं तो एक एक रुपए के पीछे आप लड़ते हैं बहस करते हैं बारगेनिंग करते हैं उसकी वज़ाई यह होती है कि इंतहाई मनासिब से मारजन पे हम जो है वो काम करते हैं उसके अंदर एक दो रुपए हमें बचने होते हैं अगर वो ही हम रायत कर दें तो सर हमने रोजी कहां से करनी है तो इस चीज़ का दियान रखा करें लोग देते हैं लोग यह देते हैं तो मेरे पाथ थोड़ी हलकी चीज़ आए मैं रेट मनासिब देता हूँ ठीक है जी अच्छा इसके अंदर भी माँ आपको रिव्यू दूँगा सबसे हलका स्पेसर उससे अच्छा स्पेसर यह वाला स्पेसर तो अच्छा है यह भी अच्छा है ठीक है यह प्योर के अंदर है यह थोड़ा जनके बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर शुरू हो गया इस से अच्छा और मजबूट स्पेसर आपको पूरे पाकिस्तान एम नहीं मिलेगा थिक है मैं इन से समान लेता हूं या नहीं लेता अच्छी चीजी तरीफ लाजबी करता हूं हर विडियो में अलedlyला करता हूं पूरे पाकिस्तान में शाहिन टीलस गयसा spacer कोई भी नी बना रहा इसका वजन इसकी thickness और इसकी मजबूती और purity में कोई शक नहीं है ठीक है यह सबसे अच्छा spacer है पाकिस्तान का अगर पाकिस्तान में इस size का और इस thickness का और इस वजन का कोई spacer बना रहा है न तो मुझे लाजमी दखाईएगा इसका मतलब यह नहीं शायद मेरे इलम में ना होके कोई बना रहा हो तो मुझे review लाजमी दीजेगा इस जैसा spacer पूरे पाकिस्तान में कोई नहीं बना रहा है एक और अच्छे तरीके से इसका review कर लें इसकी किली का size देखें कितना फरक है इसी तरीके से इसके वजन में भी फरक है इसकी प्योर होने में भी दूसरों से फरक है और यह बहुत अच्छी चीज़ है ठीक है इसके बाद आयाते हैं हम चूड़ी वाले spacer पर यह वजनी चूड़ी वाला spacer है यह थोड़ा सा कम वजन के अंदर है जो चीज़ आपको पसानद है प्राइसिन की राउंड वाउट यह इसके अंदर अच्छी चीज़ यह है कि इसकी अकेली तार जो है न वो चेंज हो जाती है अगर तार आपकी टाइल के अंदर टूट भी जाती है तो आप अकेली तार इसकी चेंज कर सकते हैं मैं आपको खोल के भी इसका रव्यू देता हूं ताके आप समझ सकेंगे मैं क्या कहा रहा हूं यह देखें यह भी चूड़ी वाला spacer है इसी तरिके से यह किली की जो है वो वराइटी पड़ी हुई है यह हमारी एच्चम की ग्राउट